Hello everyone, welcome to Classes with Poonam. Today we'll do the poem A Slumber Did My Spirit Seal, given in class 9th NCERT English book Beehive. The writer of this poem is William Wordsworth. William Wordsworth एक मेजर इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे। इन्होंने अपनी मोस्टली पोएट्रीज में नेचर को डिस्क्राइब किया है, क्योंकि नेचर से ये बहुत ज़्यादा अटैच थे, इसीलिए उन्होंने अपनी मोस्टली पोएम्स में नेचर को डिस्कस किया है। ओके, इसके साथ साथ उनकी पोएम्स में, मोस्टली पोएम्स में हमें एक इमेजिनरी कैरेक्टर देखने को मिलेगा and the name of that character is Lucy. अब लूसी उनके मदर थे, वाइफ थे, बिलव्ड थे, या फिर डॉटर थे, सिस्टर थे, कौन थे, it is not clear till now, but हाँ लूसी से वो बहुत ज़्यादा लव करते थे। इस पोएम में पोएट डिस्क्राइब कर रहे हैं कि लूसी की डेथ के बाद राइटर के ऊपर, पोएट के ऊपर क्या-क्या इफेक्ट होते हैं। तो चलिए पोएम को रीड आउट करना स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं कि पोएट के लव्ड वन की डेथ के बाद उनके ऊपर क्या इफेक्ट होंगे। इवन पोएट ही नहीं, किसी के भी अगर लव्ड वन की डेथ हो जाती है तो क्या इफेक्ट होते हैं। हम जो है फील करने की हमारी जो पावर होती है वो ख़त्म हो जाती है, कहीं ना कहीं कुछ टाइम के लिए हम इनसेंसिबल हो जाते हैं, मीन्स हमारी जो सेंसेस होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। तो ऐसा ही कुछ इफेक्ट जो है पोएट के ऊपर भी हुआ। तो चलिए पोएम को रीड आउट करना स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं, फाइंड आउट करते हैं with the title of the poem. A slumber did my spirit seal. Slumber का मीनिंग होता है स्लीप और spirit means soul and seal means choke कर देना, मीन्स जहाँ पर सोचने समझने की, फील करने की पावर ना हो। ओके, स्लम्बर यहाँ पर पोएट ने डेथ के लिए यूज किया है, तो एक डेथ जिसने कि पोएट की स्पिरिट को सील कर दिया। This poem is about the death of a loved one. ये पोएम जो है एक लव्ड वन की डेथ के बारे में है, मीन्स किसी लव्ड वन की डेथ हो जाती है तो हम कैसा फील करते हैं। How does the poet feel when he thinks about her death, और पोएट कैसा फील कर रहे हैं जब वो उनकी डेथ के बारे में सोचते हैं। And how does he imagine her to be after death, और वो आफ्टर डेथ यानी कि डेथ के बाद उनके बारे में क्या इमेजिन कर रहे हैं कि भाई हाँ डेथ के बाद उनके लव्ड वन के साथ क्या होने वाला है। Will discuss that thing in the poem. A slumber did my spirit seal, I had no human fear. एक स्लम्बर, एक डेथ, एक स्लिप, एक डीप स्लिप जिसने कि मेरी स्पिरिट को सील कर दिया है, यानी कि मेरी जो सोल है उसको पूरी तरह से चौक कर दिया है। मीन्स राइटर इनसेंसिटिव हो गई है, उनकी सेंसेस काम नहीं कर रही हैं, उन्हें किसी तरह की कोई फीलिंग नहीं हो रही है। I had no human fear, और उनके लव्ड वन की डेथ के बाद राइटर कहते हैं कि मेरे अंदर अब कोई ह्यूमन फियर नहीं है। अब ह्यूमन फियर क्या होते हैं, हमें किस चीज़ का फियर होता है कि भाई हाँ हमारे साथ कुछ गलत ना हो या फिर हमारे जो लव्ड वंस हैं उनके साथ कोई गलत चीज़ ना हो। तो राइटर के लव्ड वन की डेथ के बाद राइटर कहते हैं कि अब मुझे कोई ह्यूमन फियर है ही नहीं, मुझे अब किसी चीज़ से कोई डर नहीं लग रहा, मेरे साथ जो बुरा होना था वो हो चुका है। Okay, she seemed a thing that could not feel the touch of earthly ears. She seemed, seemed का मतलब अपीयर, दिखाई देना। अब वो जो है एक थिंग के जैसे दिखाई दे रही है, मीन्स एक नॉन लिविंग थिंग के जैसे दिखाई दे रही है, दैट कुड नॉट फील, जैसे नॉन लिविंग थिंग की कोई फीलिंग नहीं होती, कोई चीज़ फील नहीं कर सकते, तो ऐसे ही उनकी लव्ड वंस जो हैं वो भी कुछ फील नहीं कर पा रही है। लाइक हमारा फ़ोन है, बुक्स हैं, क्या ये चीज़ें कुछ फील कर सकती है? नहीं, क्योंकि ये नॉन लिविंग थिंग्स हैं। तो ऐसे ही डेथ के बाद उनकी जो लव्ड वंस हैं वो नॉन लिविंग बन गई है और वो कुछ भी फील नहीं कर पा रही है।
The touch of the earthly ears, जो अर्थली ईयर्स का टच है वो भी वो फील नहीं कर सकती थी। Earthly ear in the sense को जो डे नाइट जो भी सीजन चेंज होते हैं, जो भी हमारे अंदर फीलिंग्स होती हैं, लाइक हम डे बाय डे बड़े होते जा रहे हैं, वो किसी चीज़ को फील नहीं कर पा रही है। मीन्स हम अर्थ पर हमारे साथ ह्यूमन बीइंग के साथ जो जो भी कुछ होता है, अब कोई फीलिंग उनके अंदर नहीं है। No motion has she now, no force, she neither hears nor sees. अब ना तो वो कोई मोशन कर रही है, ना ही किसी तरह का फोर्स यूज़ कर रही है, ना ही वो कुछ सुन सकती है और ना ही देख सकती है। ओके, मीन्स उसकी डेथ के बाद उसके अंदर किसी तरह की कोई मूवमेंट नहीं है, फीलिंग नहीं है, ना वो सुन सकती है ना ही देख सकती है। और ये तो नेचुरल है, डेथ के बाद जो है एक बॉडी नॉन लिविंग थिंग बन जाती है, वो सिर्फ एक थिंग ही बन जाती है जो किस, जिसके अंदर किसी तरह की कोई फीलिंग नहीं होती है। Rolled down in earth's diurnal course with rocks and stones and trees. अब यहाँ तक इन सिक्स लाइन में पोएट जो है बहुत ज़्यादा बुरा फील कर रहे थे अपने लव्ड वंस के बारे में उसकी डेथ के बाद कि भाई हाँ मेरे लव्ड वन की डेथ हो गई है, उसकी डेथ के बाद उनके अंदर कोई सोचने समझने की सेंस नहीं बची है, कुछ वो फील नहीं कर पा रहे हैं। वो ही नहीं, उनकी जो लव्ड वंस जिसकी डेथ हुई है वो भी कुछ फील नहीं कर पा रही है, क्योंकि डेथ के बाद वो एक सामान के जैसी बन गई है। और अर्थ पर जो भी ह्यूमन बीइंग के साथ होता है या फिर जो भी ह्यूमन बीइंग की फीलिंग्स होती हैं उनमें से वो कुछ भी फील नहीं कर पा रही है। ना ही तो वो किसी तरह का कोई मोशन कर रही है, मीन्स किसी तरह की कोई मूवमेंट कर रही है, ना ही फोर्स कर रही है, ना किसी चीज़ को सुन सकती है, ना ही देख सकती है, मीन्स वो पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। तो राइटर जो है बहुत बुरा फील कर रहे थे। बट इन टू लाइन्स में राइटर अपने आप को कंसोल कर रहे हैं, अपने आप को सांत्वना दे रहे हैं। क्या कहकर सांत्वना दे रहे हैं, किस तरह से अपने आप को कंसोल कर रहे हैं, वो कहते हैं roll down in earth diurnal, diurnal course. Diurnal मतलब कि डे टू डे, यानी कि अब राइटर क्या कहते हैं कि अब वो क्या करेगी, अर्थ के जो डेली वर्क होते हैं ना उसके साथ वो वर्क करेगी। अर्थ का डेली वर्क क्या है, वो अपने एक्सिस पर मूव करती रहती है और जब अर्थ की मूवमेंट होती है तो उसके साथ जो है रॉक, स्टोन्स और ट्रीज भी मूव करते हैं। मीन्स ये सारी की सारी क्या है, नेचुरल चीज़ें हैं। तो राइटर यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि अब वो नेचर का ही एक पार्ट बन गई है। वो हैप्पी है इस चीज़ को सोच कर कि भाई हाँ अब उनकी जो लव्ड वंस जिनकी डेथ हुई है वो नेचर का पार्ट बन गई है। जिस तरह से नेचर में रॉक, स्टोन्स और ट्रीज अर्थ की मूवमेंट के साथ मूव करते हैं, वैसे ही वो भी अब जो है अर्थ की मूवमेंट के साथ मूव करेगी। तो ये लाइन कहकर राइटर अपने आप को कंसोल कर रहे हैं, सांत्वना दे रहे हैं कि भाई हाँ कोई बात नहीं, वो मुझसे दूर गई है लेकिन नेचर के साथ अटैच हो गई है हमेशा के लिए। तो यहाँ पर भी हमें जो है नेचर के बारे में राइटर का लव दिखाई दे रहा है कि भाई भले ही उनकी लव्ड वन की डेथ हो गई है लेकिन अगर वो नेचर के साथ मिंगल हो गई है तो इसमें राइटर को जो है किसी तरह की कोई बुरी फीलिंग नहीं आ रही है। So that is about the poem. एक बार फिर से हम इसकी समरी को जरा सा समझ लेते हैं क्योंकि थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड पोएम है, ये देखने में लगती है बट कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, इट इज़ वेरी ईजी। तो एक बार थोड़ी सी समरी को फिर से हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पोएट जो है अपने लव्ड वन की डेथ के बाद अपनी फीलिंग्स को शेयर कर रहे हैं कि उनके लव्ड वन की डेथ के बाद उनकी स्पिरिट पूरी तरह से सील हो गई है, उनके अंदर कोई फीलिंग नहीं रही है, वो पूरे से इनसेंसिटिव हो गए हैं, अब उन्हें कोई ह्यूमन फियर भी नहीं है।
जो उनकी लव्ड वन है वो डेथ के बाद एक सामान के जैसा दिखाई दे रही है। मीन्स एक सामान के जैसे बन गई है जिसके अंदर कोई फीलिंग नहीं है, वो किसी भी चीज़ को फील नहीं कर पा रही है, जो अर्थली ईयर्स हैं उन्हें भी वो टच नहीं कर पा रही है। मीन्स वो जिस तरह से हम डे टू डे बढ़ रहे हैं वो नहीं बढ़ रही है, वो वहीं पर ख़त्म हो गई है। ना वो किसी चीज़ को देख पा रही है, ना सुन पा रही है, ना ही किसी चीज़ किसी तरह की कोई मूवमेंट कर रही है, ना ही कोई फोर्स कर रही है। तो यहाँ तक वो बुरा फील कर रहे हैं। उसके बाद राइटर कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, वो मुझसे दूर हुई है, लेकिन हाँ अब वो अर्थ के साथ काम करेगी। जो अर्थ अपने डेली वर्क करती है, लाइक अपने एक्सिस पे घूमती है, वैसे ही वो भी जो है अर्थ में, कॉस्मोस में, इस कॉस्मोस में जो है वो अर्थ के साथ घूमेगी, नेचर के साथ मिंगल हो गई है। जैसे अर्थ के राउंड लेने पर रॉक, स्टोन्स और ट्रीज घूमते हैं, वैसे ही वो भी जो है घुमा करेगी। ओके, सो ये सब कह के राइटर अपने आप को कंसोल कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हमारी पोएम पूरी तरह से कंप्लीट होती है। आई थिंक आपको जो है ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लगने वाली पोएम अच्छी तरह से क्लियर हो गई होगी। Please let me know in the comment section, like and share my videos and subscribe my channel for new updates. Thank you, bye bye, keep learning.